आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी masala chai. चाय सबको पसंद आता है और थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल से बनाएँगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और उसके साथ masala papad बनाएँगे तो आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो पहले masala chai बनाते हैं। तो मैंने अदरक लिया है, हरी वाली इलायची, काली मिर्च और लौंग। आप जितना चाय बना रहे हैं ना उसके अकॉर्डिंग लीजिए। दो कप चाय के लिए इतना इनफ है। क्वांटिटी मैंने मेंशन कर दिया है। अब सबसे पहले इसको कूट लेंगे अच्छे से। अदरक को कूट कर ही डालना है, ग्रेट नहीं करना है, उससे भी टेस्ट में अंतर आता है, आपको डिफरेंस पता चलेगा। अब कूट कर मसाला मैंने साइड में रख लिया। अब डेढ़ कप पानी डालेंगे। पानी में अच्छा सा बॉयल आने देंगे। उसके बाद जो हमने मसाला कूट कर रखा हुआ है ना उसको डालेंगे। इस प्रोसेस से अगर आप masala chai बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो सबसे पहले हमको जो मसाला हमने बनाया है उसको डालना है। अच्छे से इसको बॉयल करना है मीडियम फ्लेम पर। पानी का कलर जब चेंज हो जाएगा उसके बाद इसमें हम चाय पत्ती डालेंगे। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप इस तरह से गुड़ का भी चाय बना सकते हैं। गुड़ वाली चाय की रेसिपी मेरे चैनल पर है, आप वहां से देख सकते हैं। अच्छे से इसको स्टर करेंगे ताकि इसका जो भी फ्लेवर है ना वो चाय में अच्छी तरह से आ जाए। इस टाइम पर आप फ्लेम को मीडियम टू लो रखें ताकि अच्छा सा बॉयल आए इसमें। अब हल्का सा कलर चेंज हो गया है तो इसमें चाय पत्ती डाल देते हैं टू टीस्पून। दो कप चाय बनाना है उसके अकॉर्डिंग इतना चाय पत्ती इनफ है। आप जितना चाय बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग दूध, मसाला जो भी मैंने डाला है और चाय पत्ती, चीनी भी डाल सकते हैं। अच्छे से इसको फिर से एक बार बॉयल करेंगे। उसके बाद चीनी डालेंगे। चीनी मैंने टू टीस्पून डाला है। आपको जितना मीठा पसंद हो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर एक बॉयल आने के बाद मैंने पहले से बॉयल करके दूध रखा हुआ था, तो आप भी पहले से बॉयल किया हुआ दूध डालेंगे तो चाय ज़्यादा अच्छा बनेगा। कच्चा दूध नहीं डालें इसमें। अच्छे से इसको उबालेंगे ताकि चाय पत्ती का कलर चाय में आ जाए। अब डालेंगे इसमें दूध, बॉयल किया हुआ है और ठंडा है ये। डेढ़ कप पानी मैंने लिया था, डेढ़ कप दूध डालना है दो कप चाय के लिए। अब इसको अच्छे से स्टर करते हुए, चलाते हुए बॉयल करना है, जिससे कि चाय का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और जो साइड में लगेगा ना उसको भी आप स्पून से ऐसे खुरच दें, स्क्रैच कर दें, जिससे कि चाय का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। चलाते हुए इसको बॉयल करना है अच्छे से। चाय को जितने अच्छी तरह से आप बॉयल करेंगे, जितने अच्छे तरह से वो उबलेगा, उतना ही ज़्यादा टेस्ट आता है अच्छा। जो भी हमने मसाला डाला है उसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छे से आएगा। तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर बॉयल करना है इसको। उसके बाद इसमें अच्छा सा कलर भी आ जाएगा, देखकर पता चलेगा कि हाँ चाय रेडी है।
दूध अगर आपको कम पसंद हो तो कम दूध भी डाल सकते हैं, एक कप दूध, दो कप पानी। आपको जिस तरह का चाय पसंद हो वैसे डाल सकते हैं, बट मसाला ये वाला डालें और प्रोसेस इसी प्रोसेस से बनाएँ तो आपका चाय बहुत ही अच्छा बनेगा। थोड़ा सा और अभी बॉयल करेंगे इसको, उसके बाद हमारा चाय रेडी हो जाएगा। कलर भी देख रहे हैं अब चेंज हो गया है। बहुत लोग चाय में गर्मी में अगर पीते हैं तो सौंफ भी डालते हैं, बट मुझे नहीं पसंद। अगर आपको पसंद हो तो आप सौंफ भी डाल सकते हैं इसमें लौंग के जगह पर। अब बस चाय रेडी है, फ्लेम को ऑफ करते हैं और चाय छान लेते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है चाय। अगर आप इस तरह से बनाएंगे ना तो चाय पीकर आपका दिल खुश हो जाएगा। तो चाय तो हमारा रेडी हो गया है। अब masala papad बना लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। अब बनाते हैं masala papad. तो पापड़ को मैंने रोस्ट कर लिया था, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट रोस्ट करेंगे तब भी ये अच्छे से बनता है। Finely chop tomato, onion, green chilli, coriander leaves, धनिया पत्ता, टमाटर, प्याज और हरा मिर्च। तो सबसे पहले पापड़ के ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, उसके बाद टमाटर। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही इजी है बनाना। फिर हरी मिर्च, तीखा आपको नहीं पसंद हो तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। उसके ऊपर से काला नमक, ब्लैक सॉल्ट थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला, भुने हुए जीरे का पाउडर, काली मिर्च पाउडर, इन सबसे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। उसके ऊपर से सेव भुजिया जो होता है पतला वाला, उसको डालेंगे, इससे एक्स्ट्रा क्रंच आएगा, खाने में ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ऊपर से हरी वाली चटनी, चटनी की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है, आप वहां से देख सकते हैं। थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस masala papad रेडी है। आप एक बार masala chai और masala papad ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thank you.